दोस्तों स्वागत है हमारे चैनल raj tutorial hindi में। आज के वीडियो में हम voltage drop का कैलकुलेशन करेंगे दोस्तों, वो भी सिंगल फेज के लिए। पिछले वीडियो में हमने थ्री phase system के लिए क्या किया था, voltage drop का कैलकुलेशन किया था, लेकिन हम इस वीडियो में सिंगल फेज के लिए कैलकुलेशन करेंगे। दोस्तों जो voltage drop होता है वो तीन बातों पे डिपेंड करता है। पहला है हमारा दोस्तों current flow through the cable, मतलब कि एक केबल के अंदर कितना करंट फ्लो कर रहा है उस पर डिपेंड कर रहा है। मान के चलिए इसके अंदर जितना करंट ज़्यादा फ्लो होगा voltage drop दोस्तों उतना ही हमारा क्या होगा कि ज़्यादा होगा। दूसरा है दोस्तों लेंथ ऑफ the cable, इस केबल की लंबाई, ये लेंथ जितना ज़्यादा हो गया, मतलब कि लंबाई जितनी ज़्यादा होगी voltage drop भी दोस्तों उतना ही ज़्यादा होगा। और तीसरा सबसे इम्पोर्टेंट है इम्पिडेंस ऑफ the conductor, मतलब कि इस कंडक्टर में जितना इम्पिडेंस होगा उसका voltage drop भी उतना ज़्यादा है। दोस्तों इम्पिडेंस क्या होता है कि ये रेजिस्टेंस और रिएक्टेंस का क्या होता है कि कॉम्बिनेशन होता है। यहाँ पे रेजिस्टेंस किस लगा हुआ है, यहाँ पे इंडक्टेंस का कुछ वैल्यू होगा, तो इनके कारण जो हमारा इम्पिडेंस होगा तो रिएक्टेंस और रेजिस्टेंस के कारण, तो जितना हमारा क्या होगा इम्पिडेंस ज़्यादा होगा दोस्तों कंडक्टर का या केबल का, voltage drop भी उतना ही ज़्यादा होगा। तो दोस्तों हम इन सारी चीज़ों को इंक्लूड करके हम फार्मूले में देखेंगे कि हम सिंगल फेज के लिए voltage drop का कैलकुलेशन कैसे करेंगे। दोस्तों जो सिंगल फेज के लिए voltage drop का फार्मूला होगा वो होगा V D equal to I into R C cos theta plus X C sine theta into L upon one thousand into V. जहाँ पे दोस्तों ये वी डी जो है, यहाँ पे वी डी voltage drop को शो करेगा। वी डी जो है ये हमारा voltage drop है। यहाँ पे आर सी जो है दोस्तों, R C resistance of cable है, मतलब कि ये ओम प्रति किलोमीटर में होगा रेजिस्टेंस जो। यहाँ पे एक्सी क्या है दोस्तों, रिएक्टेंस ऑफ केबल, ये भी ओम प्रति किलोमीटर में होगा। अब हम बात करते हैं एल की। एल जो होगा लेंथ ऑफ केबल, ये दोस्तों ध्यान देना ये मीटर में है हमारा, ये जो हमारा है वो मीटर में, वी है हमारा नॉर्मल वोल्टेज और आई है नॉर्मल करंट, और कॉस थीटा जो आप जानते हैं दोस्तों पावर फैक्टर होता है। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए voltage drop का जो फार्मूला है हमने क्या है परसेंटेज में निकाला है, परसेंटेज में होता है दोस्तों। और ये परसेंटेज क्या होना चाहिए दोस्तों कि कम से फाइव परसेंट से कम आना चाहिए। ये परसेंटेज हमारा फाइव परसेंट से कम आना चाहिए, क्योंकि जो हमारा voltage drop होता है वो फाइव परसेंट से कम होता है किसी कंडक्टर या किसी केबल में, तो फाइव परसेंट से कम होगा तो वो सही है, लेकिन फाइव परसेंट से ज़्यादा है तो वो बहुत ही नुकसानदेह होता है। तो अब चलिए हम इनके सारे का वैल्यू क्या कर सकते हैं, एक वैल्यू मान लेते हैं और इस फार्मूले में पुट करके देखते हैं। तो दोस्तों मान के चलिए ये हमारी एक केबल है, ये केबल है जिसकी, ये केबल है जिसमें हमारा रेजिस्टेंस भी है और रिएक्टेंस भी है। तो मान के चलिए इसकी जो, इसमें जो करंट फ्लो हो रहा है दोस्तों, इसमें जो करंट फ्लो हो रहा है वो है हमारा दस एम्पियर, माना दस एम्पियर का करंट फ्लो कर रहा है ये single phase system है। और यहीं पे इसकी जो लंबाई है दोस्तों, लंबाई कितनी है, मान के चलिए ये 200 मीटर लंबाई है इस केबल की। और यहीं पे रेजिस्टेंस मान के चलिए जो रेजिस्टेंस है इसका, इसका रेजिस्टेंस मान के चलिए 20 ओम में प्रति किलोमीटर है ये, और ये रिएक्टेंस 15 ओम प्रति किलोमीटर है। तो ये 20 ओम प्रति किलोमीटर है। और ये एक्सी यहाँ पे क्या है दोस्तों कि 15 ओम प्रति किलोमीटर है दोस्तों। अब यहाँ पे जो एल हो गया, अब वी जो होगा दोस्तों जो सिंगल फेज के लिए वो होगा 220 वोल्टेज। तो दोस्तों यहाँ पे हमने सारा चीज़ देख लिया, लेकिन अब कॉस थीटा पावर फैक्टर था दोस्तों, यहाँ पे देखिए कॉस थीटा, तो उसका वैल्यू कितना आया था, जीरो पॉइंट एट होता है। तो अब यहाँ से हम क्या करेंगे, साइन थीटा का वैल्यू निकालेंगे, क्योंकि हमको साइन थीटा भी चाहिए दोस्तों। तो साइन थीटा इक्वल टू क्या हो जाएगा, one minus cos square theta, ये भी रूट में। तो वन माइनस जीरो पॉइंट एट का स्क्वायर करेंगे और ये इसको हम रूट में रखेंगे, तो वन माइनस आठ अठाई चौंसठ, तो चौंसठ हो गया और पॉइंट टू, तो ये, तो ये आ जाएगा दोस्तों point thirty six, zero point thirty six root में। तो ये हमारा जो वैल्यू आएगा zero point six, sine theta का जो वैल्यू आया है दोस्तों वो आया हमारा जीरो पॉइंट सिक्स। तो अब ये सारे वैल्यू हम क्या करते हैं, इस फार्मूले में पुट करते हैं और अपना voltage drop निकालते हैं। तो दोस्तों चलिए सर ये सारे वैल्यू हम इस फार्मूले में रखते हैं। तो ये आई जो है हमारा वो टेन है, आर सी कितना है twenty, cos theta zero point eight plus X C कितना है फिफ्टीन एंड साइन थीटा है जीरो पॉइंट सिक्स, ये तो है हमारा। और ये है एल हमारा कितना है दोस्तों two hundred into two hundred one thousand, अब वी कितना है टू टू जीरो, तो टू टू जीरो है दोस्तों। अब वन थाउजेंड को ये डबल जीरो से डबल जीरो ये कैंसिल हो जाएगा और वो ये टेन से ये टेन कैंसिल हो जाएगा, तो ये तो कैंसिल हो गया, ये टू बचा, तो टू वन वन जीरो। तो अब इसको मल्टीप्लाई करते हैं, आठ दूना सोलह, तो ये सोलह हो जाएगा दोस्तों, ये पंद्रह छक्का नब्बे, तो ये नाइन पॉइंट जीरो हो जाएगा, nine point zero upon one one zero. तो अब ये कितना आ जाएगा, अब जोड़ लीजिए twenty five divided by one one zero. तो अब इसको हम जब डिवाइड करेंगे दोस्तों ये आएगा zero point two two seven percent.
या जो हमारा दोस्तों voltage drop आएगा परसेंटेज में वो आएगा zero point two three percent. तो दोस्तों यहाँ पर देखिए जो हमारा voltage drop निकला वो फाइव परसेंट से कम निकला, तो ये हमारा जो केबल है वो उसमें voltage drop सही है। तो voltage drop निकालने का सिंगल फेज का ये बहुत ही बेस्ट तरीका है। तो हमारा voltage drop कितना है दोस्तों, zero point two three percent single phase के लिए। तो ये दोस्तों सिंगल फेज के लिए हमारा voltage drop निकालने का Formula है। अगर आपको ये वीडियो पसंद है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करिए और हमारे चैनल raj tutorial hindi को सब्सक्राइब करना मत भूलिए, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसे इलेक्ट्रिकल से जुड़े हुए वीडियो लेके आता रहता हूँ।